Hello everyone, welcome back to your own channel at Saral Psychology. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IHBAS में निकली हुई वैकेंसी के बारे में। यहाँ पर वेरियस पोस्ट के लिए वैकेंसी अवेलेबल है, जैसे कि प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर के लिए वन पोस्ट है, एरिया कोऑर्डिनेटर के लिए थ्री पोस्ट हैं, रिसर्च असिस्टेंट के लिए थ्री पोस्ट हैं, डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए थ्री पोस्ट हैं, नर्सिंग के लिए थ्री पोस्ट हैं एंड हेल्थ वर्कर के लिए थ्री पोस्ट हैं। जो आपका कॉन्ट्रैक्ट है, कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड आपका ये जॉब है और पीरियड आपका रहेगा ट्वेल्व मंथ्स का, मीन्स एक साल का आपका पीरियड रहेगा। ओके, और जो प्रोजेक्ट है वो है cessation of drug and alcohol in north, north east and south district of Delhi, funded by the department of women and child development, government of national capital territory of Delhi. Now आपको फॉर्म कैसे फिल करना है, एलिजिबिलिटी क्या क्या है उसके बारे में हम बात करेंगे। बट उस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि मैं इस चैनल पर Psychology से रिलेटेड सभी अपडेट्स देती हूँ, तो मेक श्योर कर लीजिए कि आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया हो और बेल आइकन को प्रेस कर लिया हो। चलिए बात करेंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज़ की, क्या क्या आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चाहिए, क्या आपकी सैलरी रहने वाली है। सो, ये आप देख रहे हैं एडवर्टीज़मेंट नंबर और अपने लेफ्ट हैंड साइड पर। सो, यहाँ पर जो प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर है उसके लिए वन पोस्ट है एंड सैलरी आपका कंसोलिडेटेड है fifty thousand per month and maximum जो एज चाहिए वो चाहिए फिफ्टी, तो फिफ्टी से कम की अगर आप एज के हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस आपको चाहिए एम फिल इन Psychology और Social वर्क में, या तो आपके पास Psychology से एम फिल हो या Social वर्क से, ठीक है, विद वन ईयर का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। एरिया कोऑर्डिनेटर के लिए थ्री पोस्ट हैं, यहाँ पर जो सैलरी रहने वाली है वो फोर्टी थाउजेंड है और फिफ्टी की Age Limit है। अगर फिफ्टी से कम की अगर आप एज के हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसमें जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस रिक्वायर्ड हैं वो है मास्टर्स हो आपके पास या तो Psychology Social वर्क से या Psychology से या सोशियोलॉजी से, इसके साथ में ही आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। रिसर्च असिस्टेंट के लिए थ्री पोस्ट हैं और इसमें आपकी थर्टी वन थाउजेंड जो है कंसोलिडेटेड कंसोलिडेटेड सैलरी रहने वाली है। एज आपका फिफ्टी है एंड Age Limit फिफ्टी है और मास्टर्स इन Social वर्क इसके लिए चाहिए, Social साइंस हो या तो आपके पास इसके साथ में ही आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस हो। नेक्स्ट हमारा वैकेंसी है डाटा एंट्री ऑपरेटर। इसमें आपके थ्री पोस्ट हैं, thirty one thousand consolidated salary है, थर्टी फाइव ईयर्स आपका अपर Age Limit है। ग्रेजुएशन इसमें आपको चाहिए विद आपको कंप्यूटर का ट्रेनिंग, कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए वन ईयर के एक्सपीरियंस के साथ में। ओके, नर्सिंग ऑर्डरली के लिए आपके पास थ्री पोस्ट हैं, सेवनटीन थाउजेंड आपका सैलरी है, थर्टी थाउजेंड आपका अपर Age Limit है एंड टेंथ क्लास पास आप अगर हैं तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और हेल्थ वर्कर के लिए आप थर्ड थ्री पोस्ट हैं, फिफ्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड आपका सैलरी रहने वाला है and thirty years of age अगर आपकी है और थर्टी ईयर से अगर आप कम की एज के तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है क्लास एट तक अगर आपने पास किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ में ही आपको जो भी इंटरेस्टेड लोग हैं इसमें अप्लाई करना चाहते हैं, उनके पास जो एक्सपीरियंस है उसे एक पर्टिकुलर फॉर्मेट में फ़िल करना है। जैसे आपको अपनी जो कलर्ड फ़ोटोग्राफ है वो आपको अटैच करनी है, ठीक है। यहाँ पर नीचे आपको दिया हुआ है आपका फॉर्म, उस फॉर्म को निकालना है और उस फॉर्म को फिल करके आपको स्पीड पोस्ट करना है। आपको स्पीड पोस्ट कहाँ करना है, तो आपको स्पीड पोस्ट करना है on the name of joint director institute of human behaviour and allied sciences, Dilshad garden, Delhi one one zero zero nine five, twenty seventh August two thousand twenty two से पहले पहले, ठीक है। जो भी आपकी इन्फॉर्मेशंस होंगी लाइक एलिजिबिलिटी से कौन कौन एलिजिबल है, कौन कौन एलिजिबल नहीं है, जो short candidates, short listed candidate की जो लिस्ट होगी वो आपको डिस्प्ले कर दी जाएगी वेबसाइट पर, या आपका थ्योरी एग्ज़ाम है या स्किल टेस्ट है क्या है वो आपको आपकी वेबसाइट पर like day to day basis पर आपको वेबसाइट पर मिल जाएगा। तो आप वेबसाइट को चेक करते रहिएगा। एंड आपको पर्टिकुलर जो एप्लीकेशन है वो डाउनलोड करना है इस पर्टिकुलर साइट से जो आप देख रहे हैं W W W dot I H B A S dot Delhi D E L H I G O V T dot nic dot in. इस पर आपको साइट पर मिल जाएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। एप्लीकेशन फॉर्म वहाँ से डाउनलोड करिए और स्पीड पोस्ट कर दीजिए आप इस पर्टिकुलर एड्रेस पर जो कि है joint director institute of human behaviour and allied sciences, Dilshad garden, Delhi one one zero zero nine five, twenty seventh August two thousand twenty two से पहले पहले। तो ये पर्टिकुलर आपका फॉर्म है। यहाँ पर फॉर्म को फिल करते वक्त आपको अपनी रीसेंट पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ लगानी है। सभी डिटेल्स आपको एग्जामिनेशन कौन कौन से दिए हैं, कौन कौन से डिपार्टमेंट्स में आपने वर्क कर रखा है पहले से, वो सभी डिटेल्स आपको भर के स्पीड पोस्ट कर देना है। जो लोकेशन रहेगी आपकी जॉब की वो दिल्ली रहेगी, ठीक है, नॉर्थ और north east and south districts of like Delhi. Okay, video पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा and thank you so much. और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Bye, thank you.